नमस्कार दोस्तो वैसे तो आप सभी को गर्मियों के मौसम में आम खाना बहुत पसंद होगा लेकिन क्या आप इस फलो के राजा आम खाने के फाइदे के बारे में जानते हैं अगर नहीं तो आज की इस वीडियो में आप जान जाएंगे आम के फाइदे के बारे में तो चलि लोगों को बार-बार सर्दी जुखाम एलर्जी जैसी परेशानियों का सामना करना पड़ता है ऐसे में अगर आप आम को अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो इससे आपको विटामिन C अच्छी मात्रा में मिल जाता है और जिसकी वज़े से आपकी रोग पृतिरोदर छमता काफी हद तक बढ़ जाती है दोस्तों अगर आप आम का सेवन करते हैं तो इससे आपको कब्ज जैसी समस्या से राहत मिलती है और साथ ही साथ आपकी पाचन शक्ती में भी सुधार होने लगता है इसके अलावा अगर आपकी आँखों की रोशनी कम हो रही है तो आप आम को अपनी डाइट में शामिल जरूर करें क्योंकि आम में विटैमिन A पाय जाता है जो कि आपकी आँखों की रोशनी के लिए काफी फाइदे मन्द है दोस्तों अगर आपको बलड प्रेशर जैसी समस्याओं से अपने आपको बचा कर रखना है तो भी आपके लिए आम का सेवन काफी फाइदे मन्द हो सकता है इसके अलावा अगर हमारे बॉड़ी को सही मातरा में पौश्टिक तत्व नहीं मिल पाता है तो हमें खून की कमी हो सकती है ऐसे में अगर हम आम को अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो इससे हमें विटैमिन C मिल जाता है जो कि हमारे शरीर को एनीमिया जैसे खत्रों से बचाने में काफी मददगार हो सकता है दोस्तों अगर आप आम का सेवन करते हैं तो इससे आपके शरीर को केल्सियम भी मिल जाता है जो की आपकी हड्डियों को मजबूत और स्वस्थ रखने में आपकी काफी मदद करता है इसके अलावा अगर आप आम का सेवन गर्मियों के मौसम में करते हैं तो इससे आपकी तवचा भी स्वस्थ रहती है दोस्तो अगर आप आम को अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो इससे आपको काफी पॉश्टिक तत मिल जाते हैं जो कि आपके बालों के लिए भी लापकारी हो सकते हैं तो दोस्तो यह रही एक और स्वास्त की वीडियो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेर जरूर कीजेगा और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर लिजेगा अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद